तो ये लो जी, टब तैयार कर लिया है मैंने। तो हम जब छोटे बच्चे थे तो टब में नहाते थे। मैं तो आज भी टब में नहाता हूँ। टब में नहाता हूँ का मतलब ये नहीं कि मैं टब के अंदर बैठता हूँ। टब में नहाता हूँ तो टब में पानी भरता हूँ और साइड में नहाता हूँ, जैसे बाकी लोग नहाते हैं। हाँ छोटा बच्चा होता तो भाई तो उसे टब में बिठा के नहलाते हैं। लो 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 लो। चलो कोई नहीं, इसको भरने देते हैं यहाँ पे फ़िलहाल। पर ये भरेगा नहीं, इसको भरने के लिए यहाँ पे चौकीदार की तरह बैठना पड़ेगा, क्योंकि ये काली वाली पाइप बहुत ही चंचल है। सरकारी माल है ना, सरकारी माल ऐसी होता है, चंचल, बेबाक और घूसखोर। ओहो, वीडियो तो बनी नहीं। हेलो, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। और दगड़ियों दगड़ियों, गढ़ दगड़िया गढ़वाली का वर्ड है। दगड़िया का मतलब मित्र होता है और दगड़ियों का मतलब होता है मित्रों। तो आप सब लोगों को एक बहुत ही शानदार सुबह की शुभकामनाएँ। सोमवार है आज और देखिए सोमवार है तो ऊपर वाले ने हमारे लिए धूप बेची ताकि हम नहा धो के मंदिर जा सकें। और आज चूँकि सेकंड लास्ट मंडे है तो मैं मंदिर तो नहीं जाऊँगा, घर पे ही पूजा करूँगा। घर पे जो छोटा शिवालय बना रखा है मैंने, और उसके बाद मैं उर्वा ऋषि महादेव जाऊँगा थोड़ी देर बैठने, साधु संतों के साथ विचार विमर्श करने और उनकी बनाई हुई जड़ी बूटियों की चाय पीने। तो चलो मैं आपको घाटी का नज़ारा दिखाता हूँ। दूनागिरी की तरफ कोई नज़ारा नहीं है, माँ नंदा देवी की तरफ से सीधा बादल का तीर उठ रहा है, लेकिन कोई नज़ारा नहीं है। लेकिन दक्षिण में त्रिशूल रौंटी और नंदा घूंघट के दर्शन है। हाँ, पांगरचूला पे बादल है, मैं दिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए, इस तरफ ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट की तरफ कोई व्यू नहीं है। देखिए माँ नंदा देवी के ऊपर कैसा त्रिशूल का बादल उठ रहा है, ये आपको दिख रहा होगा। अब मैं आपको त्रिशूल पर्वत के दर्शन कराता हूँ। तो ये उर्गम घाटी से है नज़ारा, और ये गांव देवग्राम है जो चमोली ज़िले Uttarakhand में आता है। और ये बहुत ही प्रसिद्ध अपने पांचवें पंचम केदार कल्पेश्वर महादेव जी के मंदिर के लिए, और उसके अलावा अपनी जड़ी बूटियों के लिए, और जो यहाँ पर जैविक उत्पाद उगाए जाते हैं, राजमा, चौलाई, भंग जीरा और भी बहुत सारी चीज़ें, शहद, घी। तो जो सबसे पीछे लंबी रिज दिख रही है वो आपको सेंटर में, वो है त्रिशूल पर्वत। लेफ्ट में है आपके रोंटी सैडल और राइट में है नंदा घूंघट। तो रोंटी सैडल 6001 मीटर ऊंचा पहाड़ है। कोई भाई जो पहाड़ चढ़ने का इच्छुक हो हमें कांटेक्ट कर सकता है। तो हम एक सेल्फ सस्टेन और कस्टम ग्रुप लेके वहाँ चलेंगे। और बाकी ये सोना शिखर की तरफ का नज़ारा है। सोना शिखर कई बार इस गैप में से नज़र आता है, अगर मौसम बिल्कुल साफ़ हो तो उस तरफ मौसम बहुत कम साफ़ रहता है, क्योंकि वो जरड़ ग्लेशियरों के अंदर बसा हुआ एक पर्वत है। और कहते हैं कि अगर साफ़ दिन पे आप सोना शिखर चढ़ें तो वहाँ से आपको सीधा कैलाश पर्वत के दर्शन होते हैं।
तो शुभ सोमवार है ही आज सोमवार तो हम क्या करेंगे, टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करेंगे, इससे पहले कि धूप कहीं घुस जाए, नहाएँगे, धोएँगे और अपनी पूजा अर्चना पे थोड़ा समय व्यतीत करेंगे। ये देखो लड्डू अभी धूप में ऊँग रहा है, आनंद आ गया उसे आज तो। तो ये है पानी का टब, जिसमें छोटे बच्चे नहाते हैं। तो मैं इसमें अपना पानी भर रहा हूँ। तो मैं भी टब में नहाता हूँ। बस फ़र्क ये है कि छोटे बच्चे टब के अंदर नहाते हैं, मैं टब के बाहर नहाता हूँ। और ये देखिए पाइप कितना चंचल है, टब के अंदर बैठने के लिए तैयार ही नहीं है, कह रहा मैं छोटा बच्चा नहीं हूँ, मैं भी बड़ा हूँ। बड़ा क्या है, वो सरकारी पाइप है। सरकारी पाइप होगा तो चंचल होगा ही। चंचल होगा और चंचल होगा और क्या होगा? चंचल होगा और घूसखोर होगा और क्या होगा जब सरकारी है तो और क्या हो सकता है? क्यों? एक तो सरकारी और ऊपर से Uttarakhand, पक्का घूस मांगेगा साला। हाँ तो वो देखो आज तो बैथरतोली हिमालय भी दिखने लग गया अब मैं आपको कैमरे पे नहीं दिखाने वाला हूँ ये सब, क्योंकि इसको देखने के लिए आपको खुद घाटी आना पड़ेगा। <clears throat> आहा, नीला आसमान। आज तो है भाई आनंद कुछ लग रहा घाटी में। तो ये देखिए बादल के आगे फिर धूप के आगे फिर बादल लगने लग गए हैं, जो इस तरफ़ गंगोत्री बद्रीनाथ की तरफ़ से आ रहे हैं। लेकिन केदार बाबा की तरफ़ से आज मौसम थोड़ा खुला है। तो देखते हैं, धूप थोड़ा बीच में से आती रहेगी, जाती रहेगी, ऐसा ही लग रहा है। ठीक है, जितनी देर है उसका फ़ायदा उठाते हैं और जल्दी जल्दी अपने काम निपटाते हैं। तो सजवान जी आए हैं और आए हैं, साथ में ब्लॉक लेकर आए हैं। अपने कंधे पे उठा के नहीं लाए उनके पास घोड़े हैं, दो दो मुस्टंडे, वो अभी नीचे चल रहे हैं, थोड़ी देर में दिखाता हूँ मैं आपको। हाँ जब लोड में आएँगे। तो सात दूनी चौदह लिया है, एक घोड़ा सात ब्लॉक लेकर आया तो ऐसे ही अगर यहाँ ब्लॉक पड़ते रहे तो कुछ दिनों में हमारे यहाँ पे टॉयलेट खड़ा हो जाएगा। चाहे अंदर कुछ ना हो, ब्लॉक ही ब्लॉक खड़ा करके अंदर कम से कम छुपने के लिए तो होगा बाल्टी लेके। है ना सजवान जी? कुछ नहीं होगा तो कम से कम नहा तो सकता है आदमी उसके अंदर बैठ के। कुछ नहीं तो आग उग जला के किचन ही बन जाएगा। काम ही काम आएँगे मतलब ब्लॉक हमारे। तो बहुत फ़ायदे का सौदा लग रहा है मुझे। सजवान जी की बहुत मेहनत है इसमें। पर चलो, ऐसे ही होती है मित्रता जिसमें एक दूसरे की मदद की जाए। क्यों? वो देखिए घोड़ा आ गया। ये रहा ये रहा वो मज़बूत घोड़ा। पूंछ हिलाता हुआ जा रहा है। तो चलो सजवान जी आगे जा रहे हैं और ब्लॉक लेने और तब तक मैं स्नान की व्यवस्था बनाता हूँ।
तो ये पहुँच गया हूँ मैं अपने छोटे से शिवालय पे। छोटा सा मंदिर बनाया है मैंने, ओपन मंदिर है। और देखो, दो सोमवार से पूजा नहीं की तो बेल ने शंकर जी के त्रिशूल को टेक ओवर कर लिया है। अब है तो बढ़िया, लग लग तो अच्छा रहा, लेकिन ज़्यादा लगने दूँगा तो बहुत झाड़ी झंगाड़ी हो जाएगा। इसलिए थोड़ा सफ़ाई ज़रूरी है। थोड़ी सी सफ़ाई, घास फूस हटाने का। उसके बाद थोड़ा पानी से जलाभिषेक करके शंकरों का शंकरों का, शंभुओं का फिर थोड़ा तिलक चंदन लगाकर और फूल पत्ती वगैरह चढ़ाता हूँ। तो तब तक आप लीजिए एक ब्रेक। तो ये लीजिए शंभू महादेव का तिलक चंदन से, उनको फूल पत्ती और धूप अगरबत्ती जलाकर उनकी पूजा प्रार्थना कर ली गई है, उनका जलाभिषेक भी किया गया। और हमने भी मस्तक पे चंदन लगा लिया है, जिससे कि हमारा भाग्य भी ठंडा पड़ जाए। वैसे तो भाग्य ठंडा ही पड़ा हुआ है हमारा, पर चलो कोई बात नहीं, और ठंडा सही। तभी तो नाम रखा है PermaFrostYT cold as a turkey. लोगों को समझ नहीं आ रहा क्या बोला इसने cold as a turkey. Turkey बोला भाई, टर्की नहीं बोला है। कोल्ड एज अ टर्की मतलब ठंडा, एज अ मतलब जैसे टर्की एक बहुत क्या बड़ा जंगली मुर्गा टाइप का होता है जो हमारे देश में नहीं होता है, दूसरे देशों में होता है, लेकिन बड़ा फ़ेमस है वो। क्रिसमस में लोग उसे पका के खाते हैं। तो जब वो मर जाता है, उसकी टांगें से खड़ी हो जाती है, क्रिसमस में से खाते हैं, तो मरा हुआ होता है तो उसे कहते हैं cold as a turkey, English term है। तो मतलब ठंडा पड़ गया, जैसे हिंदी में बोलते हैं ना, ये तो ठंडा पड़ गया बेचारा। तो लड्डू काफ़ी भूखा लग रहा है बेचारा। हमारा तो चलो व्रत हो जाएगा। वैसे तो कई दिनों से व्रत चल रहा है, तबीयत ख़राब थी तो मैं ज़्यादा व्रत व्रत पर वो नहीं करूँगा और बल्कि खाने पे फोकस करूँगा। तो अब बनाते हैं अपने लिए भोजन बढ़िया सा और लड्डू को भी लूप में रखते हैं भोजन। हाँ तो मैं बता था कोल्ड एज अ टर्की। तो कोल्ड एज अ टर्की का मतलब है कि जिसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पत्थर दिल। जिसने मतलब पत्थर दिल इंसान कैसे बनता है? जब वो धोखे खाता है और धोखे खाता है और लोग उसके जज्बातों से खेलते हैं तो धीरे धीरे वो सीख जाता है कि भाई जज्बातों की कोई कीमत नहीं होती है, बातें सिर्फ बातें होती हैं, तो वो पत्थर दिल बन जाता है। तो वही है PermaFrostYT, पत्थर पे चाकू मारा, चाकू पत्थर पे नहीं घुसा। देखा, ऐसा होना चाहिए दिल, पत्थर जैसा। तो लौंडो सख्त हो जाओ, सख्त टाइम है सख्त होने का। महँगाई बहुत बढ़ा दी है मोदी ने, अब भी सख्त नहीं हुए तो उसके बाद सीधा बर्बाद हो गए। क्यों? चलो जी, नहा लिए धो लिए, बर्तन भी धुल गए। बर्तन धुलने के साथ ही हमने आग भी जला ली है, आग पे भी विजय पा ली है। अब चूंकि बर्तन धुले हैं और आग भी जल रही है तो क्या करेंगे हम? हम बनाएंगे खाना, भोजन।
सोच भी नहीं सकते आज नाश्ते में क्या मिलने वाला है। पैनकेक्स। तो ये लीजिए, भात हमारा चढ़ गया है, जो रेडी हो रहा है बिल्कुल खाने के लिए। और दाल मैंने बना दी है, दाल बहुत ही सुंदर लग रही है। और हरी भुज्जी की भी तैयारी हमने कर रखी है। जैसे ये भात हमारा भपने लगेगा, उतर के थोड़ी देर गर्म से ठंडा होने लगेगा, तब तक हम हरी भुज्जी बना देंगे चटपट। हरी भुज्जी जल्दी बन जाती है गढ़वाल में, हल्का तेल डाल के, हल्का नमक मार के हो जाता है। आज धूप अच्छी है तो बढ़िया चार्जिंग हो रही है, बढ़िया चार्जिंग हो रही है तो व्लॉग बनाने का भी खूब टाइम मिल रहा है। और लड्डू भी अपनी चार्जिंग पे लगा है, लड्डू की सोलर चार्जिंग। और सामने घाटी में बादल उठ गए हैं, लेकिन ऊपर कहीं ना कहीं हल्का फुल्का खुला या ये बोलें कि बादलों में ही थोड़े बहुत छांटे बादल हैं जिनमें से छट के धूप आ रही है। तो वाह। भोजन वगैरह निपटा लिया है मैंने और भोजन निपटा के अब मैं थोड़ा लकड़ी करने जा रहा हूँ क्योंकि आज मौसम खुला था, धूप थी तो सूखी सूखी लकड़ियाँ मिलने के आसार हैं। तो हम इसका फ़ायदा उठाएँगे और ज़्यादा से ज़्यादा मैं लकड़ी जाके इकट्ठा करके लाता हूँ। तो मैं लकड़ी इकट्ठा करने जाता हूँ, लकड़ी इकट्ठा करके फिर मैं आपसे मिलता हूँ, है ना? सी यू तो यहाँ कुछ उदीस की लकड़ी की गई है। ये बहुत ही आसान लकड़ी होती है जलावन के लिए और बिल्कुल ही पास से अपने घर के, ज़्यादा दूर जाने की भी ज़रूरत नहीं है, जंगल के बीच में रहते हैं। आसपास ही लकड़ियाँ ढूंढेंगे तो बहुत मिल जाएगी और जंगल तो पूरा भरा पड़ा है लकड़ियों से। तो शाम के लगभग ढाई बज रहे हैं, दोपहर के ढाई नहीं बोलते, शाम के ढाई बोलते हैं। दिस इज़ इंग्लैंड मजाक कर रहा हूँ, यूके तो है ही, चलो। तो वो देखो आग में से अभी भी धुआँ निकल रहा है हल्का हल्का, लकड़ी लगा रखी है वहाँ पे। तो अब चाय की तैयारी करेंगे, चाय वगैरह पियेंगे, फिर शाम के भोजन की भी जल्दी तैयारी करते हैं तो इसलिए चाय पियेंगे अभी। और बाकी मैं एक ब्लूपर डाल रहा हूँ आपके लिए। ब्लूपर बोले तो मैं पिछले साल Acchari Dhar गया था, तो उस Acchari Dhar trek का मैंने एक लास्ट का क्लिप है, फाइनल क्लिप, वो नहीं पब्लिश किया था, वो मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो के एंड में डाल रहा हूँ, उसे आप देखिए। और अगर आप कंप्लीट ट्रैक देखना चाहते हैं तो मैं एक लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, उस लिंक पे क्लिक करके आप उस वीडियो पे पहुँच सकते हैं, जो कि 26 या 23 मिनट का है, जिसमें Acchari Dhar trek जो हमने चार दिन में कंप्लीट किया था वो पूरा डॉक्यूमेंट कर रखा है मैंने। तो ठीक है भाई लोगों, सायोनारा।
तो आज चौथा दिन है। आज हम ऑलमोस्ट नीचे उतरने वाले हैं यहाँ बंसी नारायण से। और वो देखिए सामने Acchari Dhar के टॉप में जहाँ हम कल थे, बर्फ़ पड़ चुकी है। वहाँ कल बर्फ़ नहीं थी, कल रात की वर्षा से वहाँ बर्फ़ पड़ चुकी है। और ये सामने साढ़े पाँच छः हज़ार मीटर ऊँची चोटियों पर भी बर्फ़ है, जहाँ से हिरण्यावती नदी आ रही है। हाँ मौसम कम्प्लीटली पैक है, वरना यहाँ पर गढ़वाल हिमालय का भूतपूर्व नज़ारा देखने को मिलता, गढ़वाल और कुमाऊं हिमालय का। लेकिन मौसम बंद है, इसलिए कोई नज़ारा नहीं है। और ये अपनी खीरो घाटी, उर्गम घाटी, बर्फ़ से लबालब पैक। अच्छी खबर यह कि आज श्रीधार पे भी बर्फ़ पड़ चुकी है।